दोस्तों, मार्केट से एक से बढ़कर एक लेटेस्ट अपडेट निकल करके आ रही है और फाइनली हुडको लिमिटेड ने अपना डिविडेंड भी अनाउंस कर दिया है। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को हुडको लिमिटेड के साथ में टोटल में 11 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Aditya vision limited. Aditya vision का जो शेयर प्राइस है 3200 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 5.10 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में पांच रुपए दस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Anoop engineering limited. Anoop engineering का जो शेयर प्राइस है 3066 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से। इसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड क्योंकि ये एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है तो इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Stovec industries limited. Stovec industries का जो शेयर प्राइस है 2444 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करके रखा है 17 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 17 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। अब फाइनली कंपनी ने डिविडेंड को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है जो कि एटीन्थ ऑफ अप्रैल की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है GPT health care limited. GPT health का जो शेयर प्राइस है 167 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 1 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में एक रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फर्स्ट ऑफ अप्रैल की रहेगी और डिविडेंड की जो पेमेंट डेट है वो रहेगी सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल की। तो फर्स्ट ऑफ अप्रैल से पहले आपके पास में जीपीटी हेल्थ के जितने भी शेयर्स होंगे उन पे जो भी आपका डिविडेंड वैल्यू बन रहा होगा वो सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल यानी कि 17 अप्रैल से पहले पहले आपके बैंक अकाउंट के अंदर में क्रेडिट कर दिया जाएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Prithvi exchange limited. Prithvi exchange का जो शेयर प्राइस है 214 रुपीस पे चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 2 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है R system international.
आर सिस्टम इंटरनेशनल का जो शेयर प्राइस है फोर हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है सिक्स रुपीज का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में छह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की भी ex date record date same day की रहेगी, यानी कि 28 मार्च की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Bodhi tree multimedia limited. Bodhi tree multimedia का जो शेयर प्राइस है वन हंड्रेड एंड एट्टी रुपीज के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से। इसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे दस दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेकेंड ऑफ अप्रैल की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है निधि ग्रेनाइट्स लिमिटेड। निधि ग्रेनाइट्स का जो शेयर प्राइस है वन हंड्रेड एंड नाइंटी एट रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से। इसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। बेसिकली आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे उतने ही शेयर्स का आपको बोनस दिया जाएगा। आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस बोनस को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है United Van der Horst. United Van der Horst का जो शेयर प्राइस है टू हंड्रेड एंड सेवेंटी फोर रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है फाइव इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के पांच शेयर्स हैं तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आप ये भी कह सकते हैं यहाँ पे भी आपके पास में जितने भी शेयर्स होंगे वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मार्च की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है सनक्ले लिमिटेड। सनक्ले का जो शेयर प्राइस है वन थाउजेंड टू हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मार्च को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड को लेकर के रहने वाला है। ऑलरेडी कंपनी ने डिविडेंड को देने की ex date record date advance में ही अनाउंस कर दी है, जो कि फोर्थ ऑफ अप्रैल की रहेगी। तो छब्बीस मार्च के दिन कंपनी जो भी डिविडेंड अनाउंस करती है अगर उसका बेनिफिट आप लोगों को चाहिए हुआ तो आपको सनक्ले लिमिटेड के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि चौथी अप्रैल से पहले पहले परचेस कर लेना होगा।
और साथ ही साथ में एक और चीज का ध्यान रखिएगा, कंपनी की डिविडेंड हिस्ट्री यानी कि पास्ट में कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को जितना भी डिविडेंड दिया है उसके अकॉर्डिंगली कंपनी अगर एक अच्छा डिविडेंड अनाउंस करेगी तो डेफिनेटली सनक्ले के शेयर के अंदर में हम लोगों को 26 मार्च के दिन एक रैली भी देखने को मिल सकती है, तो जरूर से इस चीज का भी ध्यान रखिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है धात्री उद्योग लिमिटेड। धात्री उद्योग का जो शेयर प्राइस है लगभग 187 रुपीस पे ट्रेड हो रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे 10-10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट है वो रहेगी ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की, और वहीं जो रिकॉर्ड डेट है वो रहेगी जस्ट उसके अगले दिन यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च की। तो अगर आपको इस कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके स्प्लिट का बेनिफिट मिल पाए तो 27 मार्च या फिर उससे पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है हुडको लिमिटेड यानी कि housing and urban development corporation. HUDCO का जो शेयर प्राइस है 175 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड फाइनली कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। एंड जैसे ही अपडेट आया मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं, तो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हुडको ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया है 1.50 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में डेढ़ रुपए यानी कि एक रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की रखी गई है। तो अगर आपको इस कंपनी या फिर इसके अलावा और किसी भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। ये 11 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.